november के महीने में लगाए जाने वाली अगेती खेती जिससे कि लाखों का मुनाफा हो और अच्छा मंडी भाव मिले। तो किसान भाइयों, आज हम आपको ऐसे ही दो सब्जियों के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपको लगातार मंडी के भाव से डबल मिलने वाला है और सही मंडी भाव मिलने वाला है। तो किसान भाइयों, अगर आप भी चाहते हैं कि एक अच्छी फसल की की जानकारी से हम एक अच्छी फसल की तैयारी करें जिससे हमें मंडी से अच्छा खासा भाव मिले और अच्छी खासी पैदावार हो, तो किसान भाइयों, आज के हम इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं कि आपको ऐसी दो फसल को अगेती लाना चाहिए जो कि अगेती खेती से आपको अच्छा खासा मुनाफा मिले। किसान भाइयों, तो इसके लिए आपको वीडियो में अंत तक बने रहेगा। चैनल पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। किसान भाइयों, हम बात कर रहे हैं ऐसी फसल के बारे में जिससे कि आप लाखों रुपए कमा सकते हैं और महीने के नहीं आपको लाखों रुपए तक का टर्नओवर मिलेगा ही। जी हाँ किसान भाइयों, हम बात कर रहे हैं ककड़ी की। ककड़ी की अगर आप अगेती खेती करते हैं november और दिसंबर के महीने के बीच में, तो आने वाले दिनों में आपको ज़्यादा समय न दे करके कम समय में ही और खर्च ना के बराबर में ही आपको ककड़ी की फसल आपको दो से तीन लाख रुपए प्रॉफिट देकर जाएगी। एक कम समय के लिए फसल है, लेकिन आपको प्रॉफिट दो से तीन लाख रुपए प्रॉफिट करके जाएगी। इसलिए किसान भाइयों, आप ककड़ी खेती ज़रूर कीजिएगा। ककड़ी खेती में आपको ज़्यादा लागत भी नहीं लगती है, खर्च ना बराबर है। और हम बात करें बीज की, तो आपको देसी बीज लेना है ककड़ी के लिए। देसी बीज की मांग बहुत है मार्केट में, आप दुकान से भी देसी बीज, खुले बीज ले सकते हैं और उसकी पैदावार भी अच्छी होती है। और साथ में ककड़ी के भाव करें तो हम साठ सत्तर रुपये किलो प्रति किलो आपको अगेती ककड़ी लगा देंगे तो मार्केट से सब्जी मंडी भाव में आपको मार्केट से अच्छा खासा भाव मिल जाता है ककड़ी का। तो कहीं ना कहीं आपको ककड़ी खेती कर लेनी चाहिए। साथ में समय और लागत में कुछ भी नहीं है, आपको खेत को अच्छे से जुताई कराना है, कंपोस्ट खाद डाल देना है। अब बीजों को दो फीट तीन फीट के लमसम में आपको बीजों को लगा देना है और आपको देसी बीज ही लेनी है। इसलिए बीज में तो पैसा आपको लगने वाला नहीं है, देसी बीज आपको घर में भी मिल जाएगा और मार्केट से भी आप ले सकते हैं देसी बीज। तो यहाँ पे बीज में खर्च ना के बराबर है और फ़ायदा जो है कि आपको दो से तीन लाख रुपए प्रॉफिट देकर जाएगा। ये साठ दिनों तक की खेती है, यानी कि इसकी फल जब पैदावार होने लगेगी, फल निकलने लगेंगे तो आपको साठ दिन तक इसको लगातार आपको फल का प्रॉफिट मिलता रहेगा। आप मार्केट से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। हमारी जो दूसरी खेत सब्जी के बारे में बात करते हैं वो है हमारी कद्दू की, यानी कि पिंकिंग खेती, यानी पंपकिन खेती, यानी कि कद्दू की खेती आप कर सकते हैं। कद्दू की खेती से अच्छा खासा मुनाफा होता है, अच्छी प्रॉफिट होती है। और कद्दू की खेती किसान भाइयों दो प्रकार की होती है। आपके यहाँ कौन सी खेती अच्छे तरीके से मार्केट में भाव में लेती है ये आप समझ समझ सकते हैं। तो यहाँ पे कद्दू खेती में भी आपको देसी कद्दू लेने हैं और इसमें भी खर्च ना के बराबर है और आपको अच्छा खासा कद्दू से ही प्रॉफिट होने वाला है। कद्दू की विभाग मार्केट में लगातार रहती है, तो आपको इन दो फसलों को ज़रूर तैयार करना है अपने घरों में।
kaddu ki kheti से क्या है कि आप kaddu ki kheti मार्केट में चालीस रुपये पचास रुपये किलो कद्दू बिक रहे हैं और कद्दू की अगेती खेती november और दिसंबर के माह में ही होती है। इन दो खेतियों को आप november दिसंबर के माह में करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। अब बात करें कि हम इन दोनों खेतियों को करें कैसे, तो किसान भाइयों आप करना कुछ ही नहीं है, सिर्फ आपको खेतों को अच्छी तरह जुताई करना है और गोबर की कंपोस्ट खाद की दो से तीन ट्रॉली खेतों में बिछवा देना है और उसको मिक्स करवा लेना है। मिक्स करने के बाद आपको दो दो तीन तीन फीट के लमसम में दो दो तीन तीन बीज करके आपको लगा देना है। लगाने के बाद किसान भाइयों हल्की हल्की पानी डालना है जब तक इसके पत्ते ऊपर ना आ जाएँ। आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको अच्छी कीटनाशक दवाई इसमें जिससे कि इसके फूल को कीड़े ना खाएँ, फल ना सड़े, इसलिए आपको कीटनाशक दवाई की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं मार्केट से। और इसके लिए किसान भाइयों कुछ ज़्यादा कुछ तामझाम करने की जरूरत नहीं है। तो इन फसलों से आप अच्छा खासा मुनाफा कर सकते हैं। kaddu ki kheti आपको महीने के दो से तीन लाख रुपये प्रॉफिट करके देगी और यहाँ पे kakdi ki kheti दो से तीन लाख रुपए प्रॉफिट करके देगी ही। तो इन खेतियों को लगातार आप लगा के अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, कम पैसा में, कम लागत में और अच्छी खासी प्रॉफिट भी हो सकती है। तो किसान भाइयों छोटी सी जानकारी थी आप सबके लिए, खेती बाड़ी से जानकारी लेकर के आया था मैं कद्दू और ककड़ी को लेकर के। तो हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद है। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कद्दू और kakdi ki kheti आप ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। सबके लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।